ओम जैन्ती मंगला काली भद्रकाली कपालनी दुरुगा समा सिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुद। जैन्ती मंगला काली भद्रकाली कपालनी दुरुगा शमा सिवा धात्री और स्वधा इन नामों से प्रसिद जगदंबे आपको मेरा नमस्कार। जैन्ती सर्वोत्षेने वर्तते इती जैन्ती सबसे उतक्रिष्ट एवं विजे सालनी तेवी जैन्ती है मंगला जनम मरणा दिरूपम सरपणम भक्तानाम लाति ग्रणाती यासा मंगला मोक्ष प्रदा जो अपने भक्तों को जनम मरण आदि संसार बंधन से दूर करती है उन मोक्ष दाइनी मंगल दैवी का नाम मंगला है कल्यती भक्षिती परलेकाले सरवभम इतिकाले जो परलेकाल से संपोन स्रिष्टि को अपना ग्रास बना लेती है बहकाली है जो अपने भक्तों को देने के लिए भद्र सुख या मंगल स्विकार करती है वह भद्रकाली है जिन्होंने हात में कपाल तथा गले में मुंडों की माला धारणक रखी है वह कपालनी दुखेन अस्तांग योग कर्म उपासना रूपेन कलेशेन गम्यते प्राप्ते साथ जो अस्तांग योग कर्म एवं उपासना रूप दुख शाद्य से प्राप्ते हैं वे जगदंबाद दुरगा है समते सहते भक्ता नाम अनियत संपून जगत की चन्नी होने से अत्यन्त करुणा मई सौभाव होने की कारण जो भक्तों को ऐवं दूसरों के भी अपराद समा करती है ऐसी देवी का नाम समा है जिस प्रकार नाम वैसे ही भगवती का कारी है, सबका कल्यान करने वाली जगदंबा को सिवा कहते हैं संपून पंच सुब वस्त्वें धारण करने वाली भगवती का नाम धात्री है सुहा रूप में भक्तों से यग्य भाग ग्रहन करके देवताओं का पोषण करने वाली देवी सुहा है स्राद और तरपन को स्विकार करके पित्रों का पोषण करने वाली भगवती स्वधा है इस प्रकार अनेक रूपों में भगवती भक्तों की मनुकामना को पोण करती है मनुष्य ने उनकी अराधना अनेक प्रकार से करना चाहिए भगवती को बारं बार नमसकार करना चाहिए नमो देवी महादेवी सिवाय सत्रम नमो नमो प्रकर्ति भाद्राय नियता पड़ता समतामो देवी को नमस्कार है महादेवी को नमस्कार है महादेवी सिवा को सर्वदा नमस्कार है प्रकर्ति एवों भद्रा को मेरा प्रणाम है हम लोग नियम पूर्वक जगदंबा को नम तो मित्रों हमारी यह वीडियो उमेद करता हूँ आपको जरूर पसंद आई होगी चैनल पर बने रहें तथा शेर और सुस्क्राइब जरूर करें धन्यवान इस्ट देव सदा साहयो